हेलो दोस्तों, S.k electronics_work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज का जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो जो हमारे नए मैकेनिक या पुराने मैकेनिक हैं, dd free dish या रिसीवर रिपेयर करते हैं, नया लगाते हैं, पुराना लगाते हैं, जैसे भी है, तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। गाइस ये वाला हमारा फोर डिजिट वो थ्री डिजिट वाला कार्ड होता है, अली बीस बीस अट्ठाईस वाला या तैंतीस अट्ठाईस। तो इसमें क्या होता है, ऑडियो आईसी के लिए हमारे ऑडियो प्रॉब्लम के लिए ये वाली आईसी चेंज करते हैं, ठीक है। ऑडियो कुछ भी दिक्कत हो जाती है तो इस वाली आईसी को चेंज करके काफ़ी हद तक ठीक हो जाती है। फिर भी नहीं होते आसपास के रेजिस्टेंस ठीक करके कर देते हैं, जैसे ये वाली है, मैंने यहाँ पे निकाला कि बड़ी आईसी का कार्ड बोलते हैं इसको गाइस, ठीक है। काफ़ी अच्छा कार्ड है ये। तो गाइस फिर प्रॉब्लम क्या आती है इसमें तो हम कर लेते हैं, लेकिन गाइस ये वाला जो छोटी आईसी वाला होता है, जब इसमें ऑडियो प्रॉब्लम होती है इसमें कहाँ छेड़ें। क्वेश्चन तो ये था मेरे सामने, काफ़ी कमेंट्स है, काफ़ी कमेंट तो और भी हैं, उनके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, पर लेकिन ये कमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये है गाइस फोर डिजिट का, यानी कि एक तरह का छोटी आईसी का कार्ड, बिल्कुल SMD। तो इसमें गाइस ऑडियो सेक्शन के लिए कोई भी वो आईसी नहीं दी गई है अलग से, सिर्फ एक मेन आईसी से सिग्नल गए हुए हैं पीएनपी ट्रांजिस्टर लग के, और डायरेक्ट हमारे ऑडियो आईसी को मेन आईसी पे यानी कि सिग्नल है। तो गाइस ये तो हम कर लेते हैं चेंज कर कुरा के इसका। तो गाइस देखिए यहाँ पे लेफ्ट राइट अलग होता है, मैं आपको बताता हूँ। और जो फोर डिजिट का कार्ड होता है इसमें गाइस लेफ्ट राइट नहीं होता, सिर्फ मोनो, एक ही ऑडियो से दोनों को चलाया जाता है। वो कैसे मैं अभी आपको मल्टीमीटर से दिखाना चाहता हूँ। देखिए मल्टीमीटर को लगाएंगे हम कंटिन्यूटी मोड पे, क्योंकि गाइस पहले आपको समझ लेना होगा इसका मैटर क्या है, ये चल कैसे, किस हिसाब से काम कर रहा है, फिर उस हिसाब से मैं बताऊंगा रिपेयरिंग कैसे कर सकते हैं आप। देखिए मैं कंटिन्यूटी मोड पे लगाया, लेफ्ट राइट पे चैनल पे देखिए लगाया, तो मैं यहाँ पे पूरा बीप साउंड आ रहा है, नहीं कि जीरो जीरो रीडिंग आ रही है। अगर मैं इस पर लगाऊंगा लेफ्ट राइट ऐसे ही सेम टू सेम, तो गाइस इस पर नहीं आ रहा है, देखिए नहीं, नहीं आएगा, क्योंकि इस पर अलग अलग आईसी से अलग अलग दिया गया है। देखिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आउटपुट में जो निकला है, देखिए काफ़ी अच्छे से लगा लिया मैंने, हिला जुला नहीं आ रहा। और जैसे ही मैं दूसरे वाले पे लगाऊंगा, देखिए जो फोर डिजिट का है इसकी आउटपुट जो है ऑडियो की, इसकी दोनों बीप साउंड होगा, क्योंकि यहाँ से एक ही मोनो वाली ऑडियो दी गई है, उसमें स्टीरियो है अलग अलग, लेकिन एक दो लीड में निकाली गई है, एक में लगा दो तब भी वही है, दूसरे में लगा दो तब भी वही है, लेकिन उसमें अलग अलग है। तो गाइस मैं अब बताऊंगा इसको कैसे रिपेयर कर, अब समझ लीजिए गाइस, ये है हमारी इसकी मेन आईसी। मेन आईसी से यहाँ पे सीधा दूसरे पिन और चौथी पिन, यहाँ पे ऑडियो के सिग्नल आ रहे हैं, मतलब वायर जा रही है, ये प्रिंट जा रहे हैं छोटे छोटे। फिर हमारे यहाँ पे लग रही हैं दो रेजिस्टेंस, यहाँ पे तो थोड़ा गौर से देख लीजिए गाइस, पहला तो गया और कहीं, दूसरा जो गया है ये ऑडियो के लिए, और तीसरा अलग है वो, और चौथा जो है वो भी ऑडियो के लिए, यहाँ पे जो प्रिंट जा रही है। और फिर ये जो दूसरा और फोर्थ, यानी कि दूसरा और चौथा जो प्रिंट जा रहा है, ये जा रहा है हमारी इन वाली रेजिस्टेंस पे, ये सात सौ अस्सी ओम्स की रेजिस्टेंस होती है। उसके बाद में कैपेसिटर लग जाता है, इन दो रेजिस्टेंस को एक जगह मिला दिया जाता है आगे के सिरे से। फिर यहाँ पे और दो एक दो रेजिस्टेंस लगा के एक कैपेसिटर लगा के ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया जाता है। उसके बाद में आ जाता है एक ट्रांजिस्टर, यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा होता है ये वाला, ये पीएनपी है, जिसका बेस हमारी आउटपुट पे गया हुआ है। बेस देखिएगा इसका आउटपुट पे गया है, वैसे बेस आउटपुट पे नहीं होता।
तो इसका बेस आउटपुट पे गया हुआ है। अब थोड़ा सा समझ लीजिए, जो इसका एमीटर है वो ग्राउंड से कनेक्ट है, सात सौ अस्सी ओम की रेजिस्टेंस लग के, ठीक है। और जो इसका कलेक्टर है उस पर हमारी इनपुट मिल रही है। देखिए गाइस, अटपटा है ना थोड़ा सा, तो ये सीधा आके यहाँ पे कलेक्टर पे, वो बेस पे जो हमारी ऑडियो आउट हो रही है इसके लिए आउट, उस लिए आ, इस पे आ रहा है बेस पे, ठीक है ना। तो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है हमारा सिग्नल। तो गाइस यहाँ पे आप ये वायर लगा सकते हो, अगर किसी वजह से आपकी ऑडियो चली जाती है तो सीधा आप डायरेक्ट यहाँ से दो वायर उठाइए और सीधा आउटपुट के चैनल पे दे सकते हो लेफ्ट राइट करने के लिए। पर लेकिन उसमें थोड़ी बहुत अगर प्रॉब्लम लगती है तो मैं बता दूँ। देखिए अब थोड़ा सा मैं आपको बिल्कुल मैंने एक जो कैप्चर कर रखा मैंने एक में किया था तो मैं उसको दिखाता हूँ। देखिए गाइस थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिए, जो रेजिस्टेंस पे मैंने बताया था कि वहाँ पे ऐसे ऐसे जा रहा है लेफ्ट राइट ऑडियो, सीधा मैंने यहाँ से दो वायर पीला और हरा जो आप देख सकते हैं, येलो और ग्रीन वायर जो देख रहे हैं यहाँ पे, ये मैंने यहाँ से सीधा रेजिस्टेंस के जो आईसी से प्रिंट आ रही है यहाँ से जंपर लेके सीधा आउटपुट पे दे दिए लेफ्ट राइट, और काम बिल्कुल आपका पूरा फिट होगा। उन्नीस बीस आपको ऊंचा नीचा लगेगा आवाज़ का, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम लगती है इसके पैरेलल में कैपेसिटर लगा सकते हो, पच्चीस वोल्ट म्यू एफ कितने भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से आपकी ऑडियो सौ परसेंट आ जाएगी गाइस, बिल्कुल सौ परसेंट आएगी। ये बात हकीकत है गाइस, मैंने काफ़ी कार्ड में किया, अगर नहीं आ रही किसी ने आपने कुछ गलत इसमें पाँच वोल्टेज वगैरह दे तो फिर तो आईसी खराब है, पर लेकिन यहाँ से आपकी आ जाएगी। अब थोड़ा सा डायग्राम से समझ लीजिए इसमें कैसे कैसे होता है स्टेटमेंट। अगर क्या क्या चेंज चेंज कर सकते हो अगर आपकी ऑडियो के प्रॉब्लम आई, वैसे तो आप यहाँ से सीधा जंपर कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ये है हमारी मेन आईसी, इसके इधर से पिन नंबर टू और पिन नंबर फोर्थ से सिग्नल आउट होते हैं ऑडियो के, तो यहाँ से सिग्नल आउट हुए, ठीक है। फिर इसके बाद हमारी सीरीज़ में एक रेजिस्टेंस लगी होती है, ठीक है, यहाँ सात सौ अस्सी ओम्स के आसपास होती है, ठीक है, सात सौ अस्सी ओम। यहाँ पे आप क्वार्टर वाट, पहला वाट जो भी आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो एस एम डी है टाइप, ठीक है ना, दोनों तरफ सात सौ अस्सी ओम्स की रेजिस्टेंस लगी होती है। फिर क्या होता है, यहाँ से तो हमारी स्टीरियो में आते हैं, फिर हमारी ये मोनो में चेंज कर दी जाती है, यानी कि इनके दोनों पिन एक जगह मिला दी जाती है, ठीक है। यहाँ पे एल आर आ गई तो यहाँ पे सीधा स्टीरियो कर वो मोनो कर दी गई, ठीक है ना, मोनो यानी कि एम, ठीक है ना, मोनो कर दी गई, यानी कि एक ऑडियो बना दी गई, लेफ्ट राइट की एक ऑडियो बना दी, ठीक है ना। अब यहाँ से क्या होगा, यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा देंगे डी सी ए सी वाला जो होता है, यानी कि ग्रीन कलर का जो, जिसको पी एफ भी बोल देते हैं, ग्रीन कलर का कैपेसिटर जो ए, इसका माइनस प्लस कोई नहीं होता। तो यहाँ पे कैपेसिटर लगा देंगे, मान लीजिए एक सौ चार का लगा दिया पी एफ, तो यहाँ पे लगाएंगे। फिर उसके बाद में एक रेजिस्टेंस सात सौ अस्सी ओम की ये लगी होती है, मैं ट्रैक बता रहा हूँ, ये ऐसे बना होता है, ठीक है ना। इस लाइन में फॉल्ट देखने लेना आप। फिर एक ग्राउंड से कैपेसिटर लगा होता है डीसी वाला, जो ग्राउंड पे निगेटिव तरफ होता है, पॉजिटिव इसकी इस पे, वो क्यों लगा होता है ये, ये इसकी नॉइज़ ख़त्म करने के लिए, फिर ठीक है। फिर उसके बाद में एक और रेजिस्टेंस लगती है जो कि वन के की लगती है, वन के की, ठीक है ना। फिर सेम इस वन के रेजिस्टेंस लगने के बाद भी एक और कैपेसिटर ऐसे ही लगाया जाता है जैसे ऊपर लगाया था डीसी वाला, यानी कि पच्चीस वोल्ट जितने भी आप रख सकते हो वो दिक्कत नहीं है।
यहाँ पे सेम ऐसे ही एक और कैपेसिटर लगा दिया जाता है, ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया जाता है इस तरह से, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है, सीधा हमारा ये तो हो गया, ठीक है, यहाँ पे कर दिया जाता है। उसके बाद में हमारा एक ट्रांजिस्टर लगता है जो कि पी एन पी होता है, ठीक है ना, पी एन पी ट्रांजिस्टर। यहाँ पे एस एम डी टाइप इस तरह का, देखिए यहाँ पे इस तरह से। और देखिए एमीटर इसका दोस्तों जो हमारे ऊपर से आता है वहाँ से होता है, ठीक है ना गाइस, कोई दिक्कत हो गई तो बता देना। एमीटर जो आता है, और जो ये 780 ओम की रेजिस्टेंस लग के फिर एक कैपेसिटर लग के ग्राउंड पे जाता है यहाँ पे इस तरह से 780 ओम की रेजिस्टेंस लगी, फिर एक कैपेसिटर लग गया डीसी, और फिर ये सीधा ग्राउंड पे चला गया। ये ये मतलब इस तरह से बना होता है। और फिर ये सीधा जाके बेस वाला एक छोटा सा कैपेसिटर लगा दिया जाता है फिर से। ये इसलिए लगाया जाता है, इतना सारा ताम ताम हो रहा है जिससे कि किसी वजह से इसमें डीसी डायरेक्ट चले आईसी ख़राब ना हो, वरना सीधा वहाँ पे लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पर लेकिन इस कंडीशन में गाइस आईसी ख़राब नहीं हो सकती। तो यहाँ पे हमारी लेफ्ट राइट की जो पिनें होती हैं वो सफ़ेद वाली और लाल वाली, सीधा इस तरह से उनको पॉइंट दे दिया जाता है। ग्राउंड तो उनका उसी से कनेक्ट हो जाता है और ये हमारी ऑडियो होती है। तो ये है गाइस सारा सेक्शन। ये जो गाइस ट्रांजिस्टर लगा होता है ये होता है हमारा P N P, P N P transistor. किसी वजह से ख़राब हो जाता है, वैसे गाइस ख़राब नहीं होता है, तो ये पी एन पी ट्रांजिस्टर होता है, इसी तरह से लगा इसका बेस इधर की तरफ होता है और कलेक्टर इधर और एमीटर इधर, ठीक है गाइस। ये होता है सिर्फ इसका सारा सेक्शन, मैंने समझा दिया आपको। सिर्फ गाइस यही है और कुछ नहीं है। ऑडियो सेक्शन अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो सीधे आई सी पे से जो प्रिंट आ रहे हैं वहाँ से दे दीजिए, और साथ में पैरेलल में वो सीरीज़ में एक बार कैपेसिटर लगा सकते हो। बस गाइस यही है और कुछ नहीं है इसमें, आप समझ सकते हो, चाहे दोबारा वीडियो को देख लेना, पर निगेटिव कमेंट मत करना, हकीकत बात यही है गाइस। इसी तरह से आप रिपेयर कर सकते हो ऑडियो की प्रॉब्लम। तो I hope आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना दोस्तों, शेयर कर देना। तब तक के लिए इतना दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों।